हेलो एवरीवन, मैं Rajeev Ranjan एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल मंजे मेडजी पर। जैसा कि पहले लेक्चर में हम पढ़ चुके हैं Capacitors के बारे में और उसके प्रिंसिपल के बारे में, तो इसमें हम पढ़ेंगे Grouping of capacitors के बारे में। ठीक है, तो मेनली Grouping of capacitor दो तरह से की जाती है, सीरीज Grouping और पैरेलल Grouping. ठीक है, तो हमने हेडिंग डाल दिया सीरीज Grouping, या इसको कहेंगे capacitors in series. Capacitors in series हम इसको कब कहेंगे? The capacitors are said to be connected in series between two points when we can proceed from one point to other only through one path. हम Capacitor को तब सीरीज में कहेंगे कि अगर ये मान लीजिए कोई Capacitor है, ये कोई Capacitor है, ये Capacitor है, इस पॉइंट से लेकर हमको इस पॉइंट तक जाना है, तो केवल एक रास्ते का जब प्रयोग करेंगे तो इसको Capacitors in series कहेंगे। ठीक है, जब इस यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए केवल हम एक रास्ते का प्रयोग किए हैं, इसको हम कहेंगे Capacitors are in series. चलिए हम इसको आगे पढ़ते हैं। हम लेते हैं तीन Capacitor. Let us consider three capacitors connected in series. तो हमने तीन Capacitor ले लिया, ये सी वन Capacitor है, ये सी टू Capacitor है और ये सी थ्री Capacitor है। इसको हमने सीरीज में कनेक्ट किया है। सीरीज में कनेक्ट करने का मतलब इसको हम लाइन से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, इसको हम लाइन में कनेक्ट कर दिया। यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए हम केवल एक लाइन का प्रयोग कर रहे हैं, इसलिए हम कहेंगे this capacitors are in series. ठीक है, इसको हमने धरती से कनेक्ट कर दिया। ठीक है, तो हमने इस यहाँ पर प्लस क्यू charge सप्लाई किया, प्लस क्यू charge सप्लाई किया। ये हमारा Capacitor सी वन है, ये Capacitor सी टू है और ये वाला Capacitor सी थ्री है। ठीक है, let plus Q unit of charge given to the left plate of C one. ठीक है, यहाँ हमने प्लस charge क्यू दिया, तो प्लस charge जब यहाँ दिया तो यहाँ भी प्लस डेवलप हो गया। ठीक है, लेकिन इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन के कारण यहाँ माइनस क्यू charge डेवलप हो गया। क्या हो गया यहाँ? माइनस क्यू charge डेवलप हो गया। ठीक है, इस प्लेट के आगे वाले सरफेस से क्या हो गया? माइनस क्यू charge डेवलप हो गया। ठीक है, जो प्लेट सी वन के करीब है। और इस, इस प्लेट के पीछे क्या डेवलप हो जाएगा हमारा? प्लस charge डेवलप हो जाएगा, प्लस charge डेवलप हो जाएगा। और यहाँ, यहाँ प्लस charge डेवलप क्यों हो गया? प्लस क्यू डेवलप हो गया, ये प्लस क्यू यहाँ चला जाएगा, यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। तो इस वाले प्लेट पे क्या आ जाएगा हमारा? प्लस charge आ जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ इंडक्शन के कारण क्या होगा? यहाँ माइनस charge डेवलप हो गया। इस प्लेट के आगे वाले सरफेस पे क्या माइनस charge डेवलप हो गया, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया? प्लस क्यू charge डेवलप हो गया इसके पीछे। ये प्लस क्यू charge यहाँ शिफ्ट हो गया, तो इस पूरे सरफेस पे क्या फैल गया? प्लस क्यू फैल गया, तो यहाँ भी प्लस charge आ गया। फिर यहाँ इंडक्शन के कारण क्या हो गया? माइनस charge डेवलप हो गया। इस प्लेट के आगे वाला सरफेस माइनस हो गया, लेकिन पीछे वाले सरफेस पे क्या आ जाएगा? प्लस क्यू charge आएगा, और ये प्लस क्यू यहाँ शिफ्ट हो जाएगा धरती पर। ठीक है, तो ठीक है, यहाँ हम देख रहे हैं कि जो क्यू की वैल्यू यहाँ पर है वो क्यू की वैल्यू यहाँ भी है। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक के पोटेंशियल को हम वी ले लेते हैं। ठीक है, तो इन सीरीज कॉम्बिनेशन क्या होता है, तो charge given to the first capacitor is not divided but the potential divide, potential difference is divided among the capacitor. यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड होता है, charge हमेशा सेम रहता है। यहाँ क्यू है तो यहाँ भी क्यू है, यहाँ भी क्यू है, हर जगह क्यू है, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड हो गया। यहाँ का पोटेंशियल मान लीजिए we one है तो यहाँ का मान लेते हैं we to है और यहाँ का मान लेते हैं we three है। तो लिख लेते हैं in series combination, in series combination the charge, the charge given to the first capacitor, first capacitor is not divided, is not divided, but the potential difference, potential difference, potential difference is divided. ठीक है, potential difference is divided amongst the capacitors. ठीक है, charge का डिवीजन नहीं होता, पोटेंशियल डिफरेंस का डिवीजन होता है। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड हो जाता है। ओके, तो यहाँ इसकी we one की वैल्यू क्या हो जाएगी, Q by C one. V one की वैल्यू क्या हो जाएगी, क्योंकि हम जानते हैं C equal to Q by V होता है, तो V one equal to Q by C one हो जाएगा। ठीक है, we to की वैल्यू क्या हो जाएगी, Q two Q by C two, क्यों ये भी क्यू है। We three की वैल्यू क्या हो जाएगी, क्यू बाई सी थ्री। ठीक है, तो here total potential difference हमारा क्या है, वी है, और किसमें डिवीजन हो रहा है, V one plus V two plus V three में। ये पूरा वी है, ये V one plus V two plus V three है, तो we equal to क्या हो जाएगा, V one plus V two plus V three. ठीक है, तो we one की वैल्यू हम रख देते हैं Q by C one, V two की value Q by C two और we three की value Q by C three. Okay, यहाँ क्या लेते हैं, क्यू कॉमन है, क्या है, क्यू कॉमन है, तो ले लेते हैं we equal to Q. देखिए हमने यहाँ क्यू ले लिया, क्यू कॉमन ले लिया, तो ये बचेगा हमारा one upon C one plus one by C two plus one by C three, ऊपर लिख दिया, तो we upon Q हो गया one by C one plus one by C two plus one by C three. ठीक है, तो हम जानते हैं we total potential था और क्यू charge था, तो इसको हम जानते हैं C equal to Q by V होता है, तो C equal to Q by V होता है, तो we upon Q को हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन सी लिख सकते हैं। ये हमारा इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट Capacitance हो गया। ठीक है, तो इसको हम सी से डिनोट करते हैं, one by C equal to one by C one plus one by C two plus one by C three.
ठीक है, इक्विवेलेंट Capacitance कितना आया, one by C equal to one by C one plus one by C two plus one by C three. ठीक है, सो फॉर एन Capacitors, यहाँ पर कोई एन Capacitors है और वो कनेक्टेड है हमारे सीरीज में, सीरीज, तो टोटल Capacitance क्या होगा, total Capacitance would be, series को सी एस से दिखाएँगे, ठीक है, सीरीज को सी एस से दिखाएँगे, यहाँ भी हम एस से दिखा सकते हैं, ठीक है, सी एस से दिखाते हैं या सी से दिखा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हम लिख सकते हैं one by C one plus one by C two plus one by C three, ठीक है, लेकिन हमारे पास एन है, एन है तो इतना बड़ा ना लेके हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, one by C equal to sigma I equal to one to N, I equal to N to N, one upon C I. ठीक है, एक बात ध्यान देने वाली बात है कि in series combination, in series combination the equivalent capacitance, the equivalent capacitance, capacitance will be smaller than the smallest capacitor, smallest capacitor in the combination, capacitor in the combination. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू में आप कहीं भी टिक लगा सकते हैं, क्योंकि in series combination the equivalent capacitance जो होगा वह स्मॉलेस्ट Capacitor से भी स्मॉल होगा। ठीक है, इन सीरीज कॉम्बिनेशन जो इक्विवेलेंट Capacitance आएगा, जो इक्विवेलेंट Capacitance आएगा वह उस सीरीज में जो स्मॉलेस्ट Capacitor है उससे भी स्मॉलेस्ट होगा। ठीक है, in series combination the equivalent capacitance will be smaller than the smallest capacitor in the combination. ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं Capacitors in parallel. ठीक है, पढ़ते हैं Capacitors in parallel, हेडिंग डाल दें Capacitors in parallel. ठीक है, Capacitors in parallel कब कहेंगे, the capacitors are said to be connected in parallel, are said to be connected in parallel, in parallel between any two point, between any two points If we can proceed proceed from one point to other along different paths, different paths. Series वाले में हम केवल एक पाथ से ट्रेवल करते थे, ठीक है। इसमें हम क्या करें, Capacitors को हम पैरेलल कनेक्शन तब कहेंगे जब हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक मल्टीपल पाथ में जा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, मान लीजिए हमारे तीन Capacitor हैं, मान लीजिए एक सी वन ये Capacitor है, ये सी टू है और ये सी थ्री है, ठीक है। इसको हम पैरेलल कनेक्शन कर रहे हैं, ठीक है। इसको हम पैरेलल कनेक्शन कर रहे हैं, इसको यहाँ जोड़ दिया और इसको यहाँ जोड़ दिया, ठीक है। इसको हम पैरेलल क्यों कनेक्शन क्यों कहेंगे, इसको इसको पैरेलल कनेक्शन क्यों कहेंगे, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक जाने का हम इस तरह भी जा सकते हैं, इस तरह भी जा सकते हैं और इस तरह मल्टीपल पाथ में जा सकते हैं। एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए हम कोई भी पाथ ले सकते हैं, इसीलिए इसको पैरेलल कनेक्शन कहा गया। लेकिन सीरीज वाले में हम स्ट्रेट चलते थे, लेकिन पैरेलल वाले में देखिए यहाँ से यहाँ तक इस पाथ से भी जा सकते हैं, इस वाले पाथ से भी जा सकते हैं और इस वाले पाथ से भी जा सकते हैं, ठीक है। तो इसको हमने प्लस सप्लाई दिया, प्लस क्यू charge सप्लाई दे दिया और इसको हमने अर्थ से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। इसका Capacitor का नाम सी वन है, सी वन, ये सी टू है और ये सी थ्री है, तीन Capacitor हैं, ठीक है। हमने यहाँ प्लस क्यू charge सप्लाई दिया, प्लस क्यू charge यहाँ शिफ्ट हो गया, यहाँ भी शिफ्ट हो गया, हर एक Capacitor के लेफ्ट वाले साइड पे ये प्लस आ गया। लेकिन इंडक्शन के कारण क्या होगा, इंडक्शन के कारण क्या होगा, यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस आ जाएगा। लेकिन इस वाले प्लेट के पीछे क्या डेवलप हो जाएगा, प्लस क्यू डेवलप हो जाएगा, ठीक है। यहाँ भी क्या हो जाएगा, प्लस क्यू टू डेवलप हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस क्यू थ्री डेवलप हो जाएगा, ठीक है। हमने यहाँ charge जो दिया, ये क्यू वन था, ये था क्यू टू, इसमें क्यू टू चला गया, इसमें क्यू थ्री चला गया, ठीक है। यहाँ Q one charge positive Q one है तो यहाँ माइनस डेवलप हो गया और इसके पीछे क्या हो गया, प्लस वाला क्यू वन आ गया। यहाँ इंडक्शन का माइनस क्यू टू डेवलप हो गया और पीछे वाले सरफेस पर क्यू टू डेवलप हो गया। यहाँ पर क्या हो गया, माइनस क्यू थ्री डेवलप हो गया इंडक्शन का और पीछे वाले साइड पर प्लस क्यू थ्री डेवलप हो गया। एक ध्यान देने वाली बात है कि in parallel combination, in parallel combination लिख दे रहे हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। In parallel combination the given charge, the given charge is divided, क्या होता है इसमें, charge is divided among the capacitor, amongst the capacitor. इसमें क्या होता है, charge डिवाइड हो जाता है among the capacitor, whereas, whereas the potential, potential difference across is capacitor will remain same, will remain same. Potential difference क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस इसमें क्या होता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि charge is divided among the capacitor, charge divide हो जाता है, ठीक है। हमने यहाँ क्यू charge दिया था, क्यू वन हो गया, तो क्यू टू हो गया, क्यू थ्री हो गया, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस हमारा सेम रहता है। तो यहाँ तो यहाँ तक पोटेंशियल अगर वी है तो यहाँ भी इस पर भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, ठीक है। तो ये ध्यान देने वाली बात है कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहता है और charge का डिवीजन हो जाता है, ठीक है। नाउ तो charge हमारा बढ़ गया, charge हमारा बढ़ गया, तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं Q equal to Q one plus Q two plus Q three. Charge का डिवीजन हो गया तो टोटल charge कितना हो गया, ये हो गया। तो हम जानते हैं क्यू वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, Q one equal to C one V, क्योंकि सी के फॉर्मूला क्या होता है, C equal to Q by V होता है। पोटेंशियल डिफरेंस हमारा सेम है, तो पहला Capacitor के लिए क्या हो जाएगा, पहला Capacitor के लिए क्यू क्या हो जाएगा, Q one equal to C one V, क्योंकि वी हमारा कांस्टेंट है। क्यू टू के लिए क्या हो जाएगा, C two V. Q three के लिए क्या हो जाएगा, सी थ्री we, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस हमारा सेम है तो charge हम निकाल सकते हैं इस फॉर्मूला से। तो Q one equal to C one V plus Q two equal to C two V और क्यू थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, सी थ्री we, ठीक है। यहाँ क्यू रहेगा, क्यू बाई we, ठीक है। वी को हमने कॉमन ले लिया तो आ जाएगा C one plus C two plus C three, ठीक है। इस क्यू बाई we मतलब क्या होता है, सी होता है। इसको हम कहेंगे, क्या कहेंगे इसको, रिजल्टेंट कहेंगे, ठीक है, इक्विवेलेंट कहेंगे, इक्विवेलेंट Capacitance या रिजल्टेंट Capacitance, ठीक है। हाँ चलिए, तो C equal to C one plus C two plus C three, ठीक है। तो इन जनरल हम इन जनरल लिख सकते हैं when n capacitors are connected in parallel, in parallel Then equivalent capacitance in parallel क्या हो जाएगा, sigma I equal to one to I equal to N C I हो जाएगा। ठीक है, उनका सम हो जाएगा, Capacitance का सम हो जाएगा। एक बात ध्यान देने वाली बात है कि if all capacitor are connected in parallel then the equivalent capacitance will be maximum. लिख देते हैं, if all the capacitors are connected in parallel, parallel then the equivalent capacitance will be maximum. ठीक है, सीरीज में हम पढ़ा, पढ़े थे कि सबसे कम हो जाएगा, लेकिन पैरेलल कनेक्शन में क्या होगा, इक्विवेलेंट Capacitance सबसे ज़्यादा मैक्सिमम होगा। ठीक है, चलिए आगे हम पढ़ेंगे दूसरे टॉपिक के बारे में, तो यहीं तक इसको समाप्त करते हैं। धन्यवाद।